हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप एक बार बनाएंगे तो आप खीर और सेवइयाँ खाना भूल ही जाएंगे। बहुत ही प्यारी सी और बहुत ही डिफरेंट सी रेसिपी है फ्रेंड्स। I hope आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो ये इस प्यारी सी रेसिपी का नाम है दूध बड़ा। तो दही बड़े तो आपने बहुत सारे खाए होंगे, एक बार ये प्यारा सा दूध बड़ा ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, आप और सारे सारे sweets खाना भूल ही जाएंगे। बहुत ही प्यारी सी रेसिपी है और मुंह में घुल जाने वाली और बहुत ही सॉफ्ट सी बनती है। देखिए कितनी सॉफ्ट सी बनी है। I hope आपको बहुत ही पसंद आएगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए हम इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो पहले पार्ट में हम इसके लिए दूध तैयार करेंगे और सेकेंड पार्ट में इसके लिए बड़े बना के तैयार करेंगे। तो इसके लिए दूध के लिए मैंने यहाँ पे 20 से 22 काजू, 20 से 22 बादाम और 7 से 8 हरी इलायची और 10 से 15 मैंने यहाँ पे पिस्ता लिया हुआ है। और ये दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट लिया हुआ है। ये मार्केट में ईज़िली मिल जाता है। तो इन सबको हम बहुत ही बारीक बारीक कट करेंगे। आप इसे ग्राइंड ना कीजिए, इसे हम चाकू से ही बारीक बारीक कट कर लेंगे। बहुत ही बारीक कट करना है इसे, आप जैसे भी कट कर पाएँ इसे बहुत ही बारीक कट कीजिए, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप इसे ग्राइंडर ग्राइंड कर देंगे तो इससे इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स को ऐसे ही बहुत ही बारीक बारीक से कट करने हैं। तो मैं आपको काट के दिखा रही हूँ। इस तरह से हम काजू को और बादाम को और पिस्ते को हम सबको ऐसे ही बारीक बारीक से कट कर लेंगे। तो इस तरह से बारीक कट होने से इस पर बहुत ही अच्छा खाने में टेस्ट आता है और थोड़े थोड़े से जो बारीक टुकड़े जाते हैं मुंह में वो बहुत ही अच्छे लगते हैं, एक अच्छा सा टेस्ट देते हैं आपके बड़े को। तो इस तरह से हम सारे ड्राई फ्रूट्स को कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से तीनों को अच्छे से काट लिया है बारीक बारीक सा, काजू बादाम और पिस्ते को। तो इसे अब हम एक साइड में रख देंगे और इसके लिए अब हम दूध तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है, इसमें नीचे मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है इसमें। तो पानी इसलिए मैंने ऐड किया है ताकि दूध नीचे से लगे नहीं। और इसके बाद मैंने यहाँ पे डेढ़ लीटर फुल क्रीम मिल्क दूध ऐड किया है इसमें। तो डेढ़ लीटर दूध लेंगे हम इसके लिए और इसमें पानी नहीं ऐड करेंगे, इसे ऐसे ही हमें उबालना है। तो दूध आप अच्छा ही लें, गाढ़ा दूध। तो इसे हम बॉयल कर लेंगे। तो दूध मैंने यहाँ पे कच्चा लिया हुआ है, इसे हम बॉयल कर लेंगे अब। तो एक उबाल आने के बाद हम इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स वगैरह ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दूध में एक उबाल आ गया है, तो इसे हम एक दो मिनट के लिए पका लेंगे पहले। तो इस तरह से चलाते हुए इसे हम गैस को यहाँ पे धीमा कर दें और इसे इस तरह से चलाते हुए पका लें।
तो दो से तीन मिनट इसे अच्छे से पका लेंगे। और इसके बाद मैंने जो ड्राई फ्रूट्स लिए थे उसमें से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने निकाल दिए हैं। इसे ऊपर से डेकोरेट करने के लिए मैंने निकाल दिया है। बाकी के बचे हुए ड्राई फ्रूट्स हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इन तीनों को अब हम इसमें ऐड कर देंगे और इन्हें मिला देंगे अच्छे से। आप चाहें तो इसे किसी मोटे तले के भगोने में भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई का यूज़ किया है, आप चाहें तो इसे भगोने में भी बना सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट लिया हुआ है। इसे इस चम्मच से, नॉर्मली चम्मच से हम दो चम्मच ऐड करेंगे। तो ज़्यादा ना ऐड करें आप, बस दो ही चम्मच हम इसमें डालेंगे सिंपल चम्मच से। और इसे भी हम अच्छे से मिला देंगे और दूध को अच्छा सा गाढ़ा होने तक हम पका लेंगे। तो इसे अच्छे से धीमी आंच पे पकने देंगे। देखिए थोड़ी देर में ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। तो दूध को आधा होने तक हम इसे इसे धीमी आंच पे ऐसे ही पका लेंगे, चलाते हुए थोड़ी थोड़ी देर पे नीचे से स्क्रैप करके और साइडों पे भी अच्छे से स्क्रैप करके हम इसे निकाल लेंगे इस तरह से। तो अभी थोड़ा सा हम दूध को और पका लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे ये हरी इलायची ऐड की हुई है पीस करके। तो इलायची को को मैंने पाउडर पे बना लिया है और पाउडर इसमें ऐड किया है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे 100 ग्राम चीनी ऐड की हुई है। अगर चम्मच से देखते हैं तो ये आठ से नौ चम्मच, बड़े चम्मच है चीनी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी 100 ग्राम के करीब यहाँ पे चीनी ऐड की हुई है। इसे मिला देंगे अच्छे से और बस इसे हम दो मिनट और अच्छे से पका लेंगे। दो से चार मिनट इसे अच्छे से कुक कर लेंगे, क्योंकि चीनी अभी डिज़ोल्व होगी तो थोड़ा सा दूध वापस से पतला हो जाता है। तो जब तक दूध तैयार होता है तब तक हम यहाँ पे बड़े के लिए डो तैयार कर लेंगे। तो ये डो मैं मैदे से बना रही हूँ। तो जिस डो बनाने के लिए आप किसी कटोरी या फिर किसी कप का यूज़ कीजिए, इसी से हम मेज़र करके बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कप लिया हुआ है, इसी से मेजरिंग करके मैं बना रही हूँ। तो इस कप से मैं दो कप पानी ऐड कर रही हूँ एक कढ़ाई में। आप चाहें तो कोई कटोरी भी ले सकते हैं, बस मेजरिंग उसी से कीजिएगा, एक ही कप से या कटोरी से। तो यहाँ पे दो कप पानी ले लेंगे और इसी कप से मैं एक कप इसमें मैदा भी ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैं दो बड़े चम्मच देसी घी ऐड कर रही हूँ ताकि इसमें इसका डो चिपके नहीं जब हम इसका डो बनाएंगे तो।
तो यहाँ पे मैंने देसी घी ऐड कर दिया है, दो चम्मच। इसे मिला देंगे हम। तो फ्रेंड्स, मैंने इसी कप से, जिस कप से मैंने पानी ऐड किया था, तो दो कप पानी मैंने लिया है तो एक कप हम इसमें मैदा लेंगे। आप यही मेजरिंग किसी कटोरी से भी कर सकते हैं। तो इसे मैदे को थोड़ा थोड़ा पानी में ऐड करेंगे और इसे मिला लेंगे, मिलाते जाएँगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पानी थोड़ा सा गर्म हो चुका था वीडियो के चक्कर में, तो थोड़ी सी ये गांठें पड़ गई। तो इसे हम इस तरह से विस्कर से मैं विस्क कर रही हूँ, तो ये सारी गांठें अभी ख़त्म हो जाएंगी। तो थोड़ा थोड़ा सा मैदे को इस तरह से ऐड करते जाएंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे, तो इसमें कोई भी लम्स नहीं रहेंगे। तो पानी का आप ध्यान दें, अगर पानी ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो उसमें गांठें पड़ जाएंगी ईज़िली। इस तरह से अगर आप किसी विस्कर से करेंगे तो इसमें एक भी लम्स नहीं आएंगे। और थोड़ा थोड़ा सा ही मैदा मैं इसमें ऐड करूँगी और तो इसे हम मिलाते जाएंगे ताकि इसमें कोई गांठें ना पड़ें। तो गैस को स्लो कर दें और इसे थोड़ा थोड़ा मैदा डाल करके इस तरह से हम मिलाते जाएंगे और इसे चलाते जाएंगे और इसका एक डो प्रिपेयर कर लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से इसे ये मिल गया। तो इस तरह से हम मैदे को पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी ही देर में ये अच्छा सा डो फॉर्म में हो जाएगा। धीरे धीरे गैस को बंद ना करें। तो अभी हम थोड़ा सा इसको पकाएंगे दो से तीन मिनट अच्छे से, बहुत ही धीमी गैस पे। तो इस तरह से चलाते हुए आप फेंटते जाएं, इसे चलाते रहें। इससे जो एक्स्ट्रा पानी होगा इसका इसी में एब्जॉर्ब हो जाएगा मैदे में ही। तो इस तरह से आप इसको चला के अच्छे से सुखा लें एक्स्ट्रा पानी को इसी में ही। तो अभी डो हमारा काफ़ी लिक्विड ही है, लेकिन ये थोड़ा सा जब ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा सा ये थिक हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से ये लगभग हमारा रेडी हो चुका है डो। तो पाँच से छः मिनट इसे अच्छे से लग जाएंगे तैयार करने में। तो मैंने यहाँ पे गैस को बंद कर दिया था, ये थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। तो इसे एक बर्तन पे निकाल लेंगे और इसे कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ मैं इसे निकाल के रख देती हूँ। तो इस तरह से सारे डो को आप निकाल करके रख लें। तो ये बहुत ही अच्छे से पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। तो इसके बाद हम हाथों पे हल्का सा ऑयल लगाएंगे और इसके छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे या बड़े तैयार कर लेंगे इसके छोटे-छोटे से गोल गोल से। तो इसी मैदे के डो से हम इसके लिए बड़े तैयार करेंगे।
तो इसे अच्छे से ठंडा हो जाने दें, उसके बाद ही इसके बड़े बनाइएगा। तो इस तरह से हम सारे बड़े को तैयार कर लेंगे पेड़े शेप में, गोल गोल और बहुत ही छोटे आकार के, क्योंकि अब ये तेल में थोड़े से फ्राई होंगे तो थोड़े से फूल जाएंगे और उसके बाद जब हम इसे दूध में ऐड करेंगे तो उसमें भी ये थोड़े से फूल जाएंगे। तो इसलिए आप इन्हें थोड़ा छोटा ही रखें। तो मैं यहाँ पे छोटे-छोटे ही बना रही हूँ। तो इस तरह से हम सारे पेड़े बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे पेड़े इस तरह से बना करके रख लिए हैं, छोटे-छोटे से। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे तेल गरम करने के लिए रख दिया था। ये बहुत ही अच्छा सा गर्म हो चुका है। आप इन्हें तेज़ गर्म तेल में ही इन्हें फ्राई करें, तब ये अच्छे से फ्राई होंगे और ये फटेंगे नहीं और टूटेंगे नहीं और ज़्यादा तेल भी नहीं एब्जॉर्ब करेंगे। तो आप इन्हें तेज़ आंच पे ही सेकें। तो यहाँ गर्म तेल में मैंने इन सारे बड़ों को ऐड कर दिया है और इन्हें एक तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हम सेक लेंगे और जब ये एक तरफ से सिक जाएंगे तब हम इन्हें पलट देंगे और इन्हें दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, बड़े कितने अच्छे से फूल गए हैं। तो सारे बड़े हमारे कितने अच्छे से फूले हुए हैं और इन पे थोड़ा सा
लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। तो इन्हें एक दो मिनट और सेक करके हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बड़े हमारे तैयार हो चुके हैं। तो इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं। देखिए कितने फूले फूले से बने हुए हैं। तो इस तरह से हम सारे बड़ों को फ्राई कर लेंगे। तो इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए सारे बड़े हमारे बहुत ही फूले फूले से बन के तैयार हुए हैं। इस तरह से मैंने सारे बड़ों को फ्राई कर लिया था और दूध ही हमारा यहाँ पे रेडी हो चुका है। यहाँ पे इसमें हम बड़े को ऐड कर देंगे और गैस को हम ऑफ कर देंगे। अगर आप दूध पहले से ही बना के रख चुके हैं तो आप उसे वापस से गर्म कर लीजिए और उसे अच्छा गर्म हो जाने पर उसमें बड़े ऐड करके और गैस को ऑफ़ कर दीजिए। बड़े ऐड करने के बाद हमें गैस बिल्कुल भी ऑन नहीं रखनी है, गैस को तुरंत ही बंद कर देना है, नहीं तो ये बड़े एकदम से उसे में टूट जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है। अब फ्रेंड, बड़ों को ऐड करके ही आप अच्छे से ऐड कर दें, उसके बाद ही गैस को ऑफ़ करें।
और थोड़ी देर के लिए ऐसे ही हम इसे बंद गैस पे छोड़ देंगे इसी बर्तन में, ताकि अच्छे से इसमें अच्छे से दूध एब्जॉर्ब हो जाए बड़ों में। तो यहाँ पे एक थोड़ी देर में देखिए ये अच्छे से बड़े हमारे तैयार हो चुके हैं, अच्छे से दूध इसमें एब्जॉर्ब हो चुका है। तो सर्व करने के लिए इसे एक बोल में एक बड़ा और साथ में थोड़ा सा दूध ऐड करके इसे सर्व करेंगे। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए फ्रेंड्स। Thank you friend.